वेलकम टू मामा की पढ़ाई। आज हम पूरा digestive system का प्रोसेस समझेंगे। हमने फूड इनटेक किया ओरल कैविटी से, तो ओरल कैविटी में क्या क्या प्रेजेंट है? टीथ, टंग एंड सलाइवा, ठीक है। और जो अपना सलाइवा है, सलाइवा में क्या है? सलाइवरी अमाइलेज, ठीक है। सलाइवरी अमाइलेज किस पे फंक्शन करता है? कार्बोहाइड्रेट्स पे। उसको किसमें कन्वर्ट कर देता है? शुगर में। तो इससे हमें क्या पता चल रहा है, ये जो कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन है वो कहाँ? ओरल कैविटी में स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। अब समझेंगे हम, टीथ्स ने क्या किया? ग्राइंड किया। टंग ने क्या किया? सलाइवा के साथ उस फूड को मिक्स किया। इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? मैस्टिकेशन बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद अपनी टंग का एक सेकेंडरी फंक्शन और है, वो क्या करती है? पुश करेगी फूड को, ठीक है। उसने क्या किया? फूड को पुश किया, ठीक है। फूड को पुश करने के बाद ये देखिए, फूड पे फूड को पुश किया, पुश करने के बाद उसका आ गया अपना ये, वो फूड पुश हुआ। पुश होने के बाद वो अपने कहाँ आ गया? इसोफेगस में। इसोफेगस, इसोफेगस में आने के बाद अब ये देखिए, अपने जो इसोफेगस की मसल्स होती हैं, ठीक है, वो जो स्लाइटली डाइजेस्टेड फूड अपने इसोफेगस में आया तो इसोफेगस की मसल्स होती है वो कॉन्ट्रैक्ट और एक्सपेंड कर सकती है, ठीक है। तो ये प्रोसेस जैसे ही फूड आता है तो कॉन्ट्रैक्शन एंड एक्सपेंशन स्टार्ट हो जाता है इसोफेगस का, और इस कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन से ही वो अपने फूड को स्टमक तक लेके जाती है, ठीक है। और ये जो मूवमेंट है, इस मूवमेंट को हम क्या बोलते हैं? पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट्स, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं? पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट्स, ठीक है। इसके बाद अपना जो फूड है वो स्टमक में आ गया। स्टमक में आ गया तो अपने जो स्टमक के अंदर आ गया है तो अब इस ये स्टमक के अंदर आ गया, ठीक है। अब ये जो स्टमक में आया है तो स्टमक के अंदर गैस्ट्रिक जूसेस सिक्रीट करते हैं। तो जो गैस्ट्रिक जूसेस सिक्रीट करते हैं वो तीन टाइप के हैं, एच सी एल अपना हाइड्रोक्लोरिक एसिड, पेप्सिन और म्यूकस, ठीक है, अपना म्यूकस। अब देखिए एच सी एल का फंक्शन क्या है, वो क्या करता है? किल जर्म्स और किल बैक्टीरियाज जो अपने फूड के साथ अपने स्टमक के अंदर आ चुके हैं, उनको किल करने का। और दूसरा एक एच सी एल का फंक्शन है, वो अपने स्टमक को एसिडिक मीडियम प्रोवाइड करेगा, एसिडिक मीडियम, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद क्या है, इसके बाद यह है कि पेप्सिन, पेप्सिन का फंक्शन है प्रोटीन डाइजेशन। पेप्सिन क्या है, प्रोटीन की, प्रोटीन डाइजेस्ट हम कर पाएँ उसमें हेल्प करता है, ठीक है। तो अपना जो प्रोटीन का डाइजेशन है वो कहाँ स्टार्ट हो रहा है, स्टमक के अंदर। जैसे सलाइवा, सलाइवरी अमाइलेज की वजह से कार्बोहाइड्रेट का ओरल कैविटी में, ठीक है। अब आते हैं हम म्यूकस पे। म्यूकस में क्या है, म्यूकस क्या करता है, प्रिवेंट करता है अपनी इनर लाइनिंग ऑफ स्टमक। अपनी जो इनर लाइनिंग ऑफ स्टमक है, जैसे ये, है ना। तो अपनी जो इनर लाइनिंग ऑफ स्टमक है इसको प्रिवेंट करता है, किससे? ये अपनी इससे हाइड्रोक्लोरिक एसिड से, ठीक है। इसके बाद अपना फूड क्या है, इंटेस्टाइन में जाता है, ठीक है। यहाँ से ये कहाँ गया, अपनी स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर, ठीक है, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर गया। अब देखिए स्मॉल इंटेस्टाइन का जो है अपना प्रोसेस होगा वो ऐसे, अपना ये स्मॉल इंटेस्टाइन, ये देखिए स्मॉल इंटेस्टाइन वो क्या है, largest part of alimentary canal. Alimentary canal का लार्जेस्ट पार्ट है, जिसके अंदर इंटेस्टाइनल जूसेस, लिवर का बाइल जूस और पेनक्रियाटिक जूसेस, ये स-, ये तीनों कहाँ पे सिक्रीट होते हैं, होते अलग-अलग जगह पे हैं और एक्यूमुलेट होते हैं ये सब स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। ये सब स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर आते हैं। अब सारे फंक्शन जो ये अब करेंगे ये सारा अपना स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर ही करते हैं। स्मॉल इंटेस्टाइन में अपना इंटेस्टाइनल जूसेस सिक्रीट करेगी, जिसके अंदर कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में कन्वर्ट करने में हेल्प करती है, ठीक है। प्रोटीन को अमीनो एसिड्स में हेल्प, प्रोटीन को किसमें कन्वर्ट करते हैं, अमीनो एसिड्स में, फैट्स को फैटी एसिड्स और ग्लिसरॉल, ठीक है। ऐसे ही अपना जो बाइल है, बाइल क्या काम करता है, बाइल अपना क्या काम करता है, एल्कलाइन मीडियम प्रोवाइड करेगा, ठीक है, किसको, स्मॉल इंटेस्टाइन को। क्यों? क्योंकि अपना जो पीछे अपना जो स्टमक के अंदर एसिडिक मीडियम था तो उसको एल्कलाइन करना है अब, क्योंकि इंटेस्टाइन के अंदर एल्कलाइन मीडियम चाहिए, तो वो कौन करता है, बाइल करता है। और जो बाइल का कलर क्या है, ग्रीनिश येलो, ठीक है, ग्रीनिश येलो कलर। अपना क्या पेनक्रियाटिक जूसेस, पेनक्रियाटिक जूसेस में क्या आता है अपना पेनक्रियास, पेनक्रियास सिक्रीट करता है, तो पेनक्रियाटिक अमाइलेज, ट्रिप्सिन और लाइपेज। पेनक्रियाटिक अमाइलेज, ट्रिप्सिन और लाइपेज। अमाइलेज से अपना पता चल रहा है ये अपना क्या है, कार्बोहाइड्रेट का, ठीक है। वहाँ से क्या है वो डाइजेस्ट होते होते स्टार्च फॉर्म तक आ गया है, इसीलिए हमने यहाँ स्टार्च लिखा है, कार्बोहाइड्रेट नहीं लिखा। तो और कार्बोहाइड्रेट टू शुगर में कन्वर्ट करने में हेल्प करता है। ट्रिप्सिन का फंक्शन क्या है अपना, प्रोटीन, प्रोटीन डाइजेशन, ठीक है। ट्रिप्सिन अपने प्रोटीन की डाइजेशन में हेल्प करती है। और लाइपेज का है अपना फैट्स, ठीक है। अब inner surface of small intestine, inner surface of small intestine, जिसके अंदर क्या है, ये अपने जो रेड कलर के ये जो बनाए, these are known as villi, ठीक है, विली। ये क्या करती है, विली, विली क्या करती है, इसका फंक्शन क्या है स्मॉल इंटेस्टाइन में, इसका फंक्शन है सरफेस एरिया को इंक्रीज करना। अपनी जो स्मॉल इंटेस्टाइन है इसका जो सरफेस एरिया है वो बढ़ा देती है ये, ठीक है, लार्जर द सरफेस एरिया और increase the surface area of small intestine.
अब सरफेस एरिया इंक्रीज हुआ तो उस, उससे क्या फ़ायदा है? उससे ये फ़ायदा होता है कि rapid absorption of digested food, जो अभी तक हमने डाइजेशन जो हुआ है तो जो जितना भी डाइजेस्टेड फूड है उसका एब्जॉर्प्शन क्या होता है, फास्ट हो जाता है। तो इजीली और फास्ट एब्जॉर्प्शन होता है न्यूट्रिएंट्स का, ठीक है, डाइजेस्टेड फूड से, ठीक है। और जो डाइजेशन, हाँ अब नोट ये है कि अपने जो स्मॉल इंटेस्टाइन है उसके अंदर डाइजेशन का एंड हो जाता है, अब डाइजेशन नहीं होता। और एक और जो इम्पोर्टेंट चीज़ है जो वो क्या है, एब्जॉर्प्शन का स्टार्ट होता है। एब्जॉर्प्शन क्या होती है, स्टार्ट हो जाती है इसमें, ठीक है, एब्जॉर्प्शन स्टार्ट हो जाता है। इसके बाद क्या आता है, इसके बाद ये है कि अपनी जो ला स्मॉल इंटेस्टाइन से अब क्या किया, लार्ज इंटेस्टाइन में पहुंच गया। अब ये पूरा प्रोसेस इसमें ये है, अपना जितना भी जो सॉलिड वेस्ट बचा है वो रिमूव होने के लिए पूरा प्रोसेस होता है, ये तो सबको पता है। पर इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो क्या है, अपना मेजॉरिटी का क्या है, वाटर एब्जॉर्प्शन होता है अपने इसमें लार्ज इंटेस्टाइन में। और थोड़ा बहुत जब अपने मिनरल्स और वाटर मिनरल्स सब कुछ विटामिन्स इनका भी एब्जॉर्प्शन होता है, पर वो इतना कम है कि हम उनको काउंट नहीं करते। तो इसलिए क्या है, अपनी इंटेस्टाइन लार्ज लार्ज इंटेस्टाइन में क्या है, वाटर एब्जॉर्प्शन ज़्यादा है, ठीक है। और इसके बाद क्या है, अपना ये जो वेस्ट है, सॉलिड वेस्ट जो है, ये अपना लार्ज इंटेस्टाइन से होते हुए ये कहाँ आ जाता है, अपने एनस। एनस से क्या होता है, एक्सपेलिंग, एक्सपेल हो जाता है, ठीक है, एग्जिट करता है यहाँ से बाहर निकल जाता है, तो एक्सपेलिंग ऑफ स्टूल, ठीक है। जो हम अपना ये जो निकालते हैं ना ये वेस्ट को, तो उस उस प्रोसेस को हम बोलते हैं एक्सपेलिंग ऑफ स्टूल, ठीक है, एक्सपेलिंग, और हम उसे क्या बोलते हैं, इजेशन, ठीक है। तो ये अपना डाइजेशन का जो प्रोसेस है वो अपना कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। और बाकी like, subscribe and share. Thank you.